सतना के सिंगपूर गोली कान मामले में स्पी को हटाय जाने को लेकर सियासत शुरू हो गई है जहां एक तरफ महर विधायक नारायन तिरपाथी ने इसको ओचित कदम ठहरा है कोई दूसरी और कुछ समाज सेवियों ने इसे गलत बताया है महर विधायक नारायन तिरपाथी ने कहा कि सिंगपूर में ठाना प्रभारी द्वारा पुष्टाज के लिए लाए गए रामपती कुछवाहा की गोली मार कर हत्या कर दी गई इस घटना की मैं भड़ सक निंदा करता हूँ उन्होंने घटना का जिमेदार सतना एस्पी रियाज इकबाल को बताते हुए उन पर गंभीर आरोब भी लगाए तिरपाथी का कहना है कि रियाज इकबाल के कारेकाल के दोरान लव जिहाद जैसी घटना सतना में ज्यादा बढ़ी है इसके साथ ही सतना में जुआ, शराप और अनैतिक घटनाओं में भी इजाफा हुआ है इनके एस्पी रहते सिंगपूर थाने में हत्या जैसे मामले सामने आए मुक्रिबंतरी शिवरा सिंग चोहान द्वारा एस्पी को हटाए जाने का उन्होंने समर्थन किया रामपती कुस्वाहा के साथ जिस तरह उसको पकड़ के ले जाकर उसकी थाना में हत्या कर दी गई इसकी में घोर निंदा करता हूं और सतना जिला बरतमान में अपराद का केंदर बनता जा रहा है तमाम लब जिहाद की घटनाएं पूरे सतना जिला में चिंता का विसे बना हुआ है पूरे सतना जिले में जुआ सट्टा खुलियान संचालित है यहां तक कि घर घर में सराब सप्लाई की जा रही है यह बिना पूलिस प्रसाथशन के सह के संभो नहीं है इसके सबसे बड़े जिम्मेदार सतना के स्पी रियाज एहमद है उनको अपनी जिम्मेदारी लेना चाहिए और जब से यह आये हैं तब से लगातार अपराद पढ़ रहे हैं सतना में उदर समा सेवी शंभू चरंड दुवे ने कहा कि सिंखपूर में रामपती कुशवाह को मारने वाले को कड़ी सदा मिलनी जाहिए लेकिन स्पी रियाज इकबाल को हटाना उचित नहीं है हत्या की जांच से कराई जानी चाहिए थी मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ बड़ी दुखत पूर्ट घटना है सिंखपूर में आज एक कुशवाह परिवार की हत्या कर दी गई निश्यतौर से एक बड़ी दुखत घटना है और ऐसे जो भी पुलिस कर्मी इसमें सामिल है उनको बड़ी सजा मिलना चाहिए यह क्योंकि बड़ा घिनोना प्राथ कि अनोंने थाने में बंद करके और एक सबग मिलना चाहिए ऐसे पुलिस आफिसरों को कि दुबारा कभी भी ऐसी घटना वो ना करें संगीत की सवर लहरीयों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबर के पिढ़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पक्दंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूट मीती तक, दखन न्यूज, आपके हद तक आप देख रहे हैं दखन न्यूज